बिहार vidhan mandal के शीतकालीन सत्र के चौथे दिन और आज उम्मीद टिकी है तेजस्वी यादव nitish kumar के मुलाकात पर, लेकिन इन सबके बीच आज सदन की कार्यवाही में एक बार फिर से नीतीश सरकार को घेरने की पूरी रणनीति सत्ता और विपक्ष ने मिलकर बनाया है। दरअसल सदन के अंदर जब कार्यवाही चलती है तो बीजेपी अपने ही सरकार के कई ऐसे कामों में उनका विरोध कर देती है। मंत्री को कई बार याद दिलाना पड़ता है कि आपने जो जवाब दिया है वो गलत है। फिर क्या सदन के अंदर सरकार के मंत्री फंसते दिखते हैं तो nitish kumar की मुसीबत बढ़ जाती है। दरअसल आज भी कार्य स्थगन प्रस्ताव दिया गया है। सबसे बड़ी बात, vidhan mandal के दोनों सदनों में, चाहे विधानसभा की बात करें या विधान परिषद की बात करें, सभी जगहों पर सत्ता दल सबसे ज्यादा अपनों से घिरते हुए दिखता है। यानी नीतीश सरकार को विरोधियों से कम, अपनों से ज्यादा डर लगता है। आज विधानसभा के अंदर जिन मुद्दों पर बहस होनी है उसकी हम चर्चा कर रहे हैं। आज बिहार विधानसभा की कार्यवाही 11 बजे से जैसे ही शुरू होगी, उसमें सदन के अंदर दो ध्यान आकर्षण सूचनाएं सरकार को उन ध्यान आकर्षण सूचनाओं पर जवाब देना होगा। दो ध्यान आकर्षण की सूचना विधानसभा को प्राप्त हुई है जिस पर आज सरकार को जवाब देना है। विधायक अजय कुमार, अख्तरुल इमाम शाहीन समेत अन्य सदस्यों के द्वारा जो ध्यान आकर्षण की सूचना दी गई है वो कृषि विभाग को लेकर दिया गया है। यानी सदन में कृषि विभाग का इस पर जवाब होगा, कृषि मंत्री इसका जवाब देंगे। दूसरी तरफ जबकि सरकार की तरफ से जल संसाधन विभाग के तरफ से भी एक और जवाब आना है। इसमें भी विधायक अख्तरुल ईमान, शाहनवाज और मोहम्मद अंजार नईमी के ध्यान आकर्षण सूचना पर जवाब देना है। यानी एक कृषि पे तो दूसरा जल संसाधन पर, और ये सभी जो विधायक हैं वो एक साथ मिलकर सवाल करते हैं। विधानसभा में आज सीएजी की रिपोर्ट भी रखी जाएगी। इसके अलावा सामान्य प्रशासन विभाग की तरफ से बिहार लोकायुक्त अधिनियम की वार्षिक रिपोर्ट सदन में रखी जाएगी। आपदा प्रबंधन विविध सेवा प्राधिकार बिहार राज्य भंडार निगम की तरफ से भी अपनी रिपोर्ट सदन में रखी जाएगी। उत्तर माफ कीजिएगा, दूसरी तरफ बिहार विधान परिषद में आज दोपहर 12 बजे से सदन की कार्यवाही शुरू होगी। प्रश्नकाल सबसे पहले लिया जाएगा। इसके बाद परिषद में सीएजी की रिपोर्ट रखी जाएगी। विधान परिषद में आज बिहार भूमि दाखिल खारिज संशोधन विधेयक 2021 भी पेश किया जाएगा, जबकि दो ध्यान आकर्षण सूचनाओं पर सरकार का जवाब होना है। बिहार के मखाना को वैश्विक पहचान मिले, साथ ही साथ इसका जीआई टैग भी दिलाने के लिए यह ध्यान आकर्षण की सूचना दी गई है, जिस पर सरकार का जवाब आएगा। दूसरे, बिहार के विश्वविद्यालय में कुल सचिव के पद पर बिहार शिक्षा सेवा कोटे के पदाधिकारियों की पोस्टिंग से जुड़ा मामला है। यानी सरकार को विधान परिषद के अंदर भी एक मखाना के मामले पर तो दूसरा विश्वविद्यालय के अंदर सचिव की बहाली को लेकर जो मुद्दा है उस पर जवाब देना होगा। तो सीधे तौर पे बता दें कि बिहार vidhan mandal के दोनों सदनों में सरकार को घेरने की पूरी रणनीति विपक्ष के साथ साथ भाजपा के, जेडीयू के जो विधायक और सदस्य होते हैं वो भी बनाते हैं, क्योंकि सदन में सरकार से सवाल पूछने के लिए ही यह विधायक चुन के आते हैं, क्योंकि सभी विधायक पहले अपने क्षेत्र की समस्या देखते हैं, फिर सरकार के संग खड़े होते हैं। यही वजह है कि सबसे ज्यादा सरकार अपने ही लोगों से घिरती दिखती है। पिछले दिनों की बात करें तो आपको याद होगा कि बुधवार को किस तरीके से BJP विधायक ने ही सरकार के सामने चुनौती खड़ी कर दी, जिसमें सरकार की भारी फजीहत हो गई थी। उसके बाद विपक्ष भी एक स्वर में सत्ताधारी विधायकों के साथ खड़ा हो गया, तो नीतीश की मुश्किलें बढ़ी, तो उनको सफाई भी देना पड़ा। हालांकि नीतीश के मंत्री की सफाई जब सामने आई तो सरकार सवाल पर उठने लगा। अमूमन vidhan mandal के अंदर जब कार्यवाही शुरू की जाती है दोनों सदनों में, तो जब क्वेश्चन आवर चलता है या ध्यान, ध्यान आकर्षण की सूचनाएं आती है, उसमें जनहित से जुड़े मुद्दे होते हैं, जो क्षेत्र से जुड़े समस्या होती है, उस, उन समस्याओं पर कई विधायक एक साथ मिलकर उस सूचना को देते हैं, जिसके कि सदन के अंदर उस पर बहस होनी होती है, सरकार का जवाब आना होता है। और जब सरकार जवाब देने में असफल हो जाती है या सरकार जो जवाब देती है उस पे ध्यान आकर्षण की सूचना पूछने वाले सदस्यों के द्वारा यह कहा जाता है कि सरकार के जवाब से वो संतुष्ट नहीं है, अधिकारियों ने जो रिपोर्ट बनाकर सरकार को दी है, मंत्री को दिया है, उसमें गलतियां हैं, झूठ है, त्रुटियां हैं, जिस पर सरकार फंस जाती है। फिर विधानसभा अध्यक्ष किसी तरीके से सदन में जो पूछे गए सवालों के जवाब में जो विधायक पूछते हैं उनको संतुष्ट करने का प्रयास करते हैं, सरकार के द्वारा बार-बार जवाब दिलवाते हैं, भरोसा दिलवाते हैं कि आपने जो सवाल उठाया है वो अब सदन में आ गया है, इस पर कार्रवाई की जाएगी। लेकिन सदन के अंदर गर्माहट भी दिखेगी, क्योंकि आज चौथे दिन भी विपक्ष का हंगामा सदन के बाहर दिखेगा। कई मुद्दे हैं। सबसे बड़ी बात, जातीय जनगणना का मुद्दा विपक्ष में आरजेडी के पास है, तो कांग्रेस, वामदल और एआईएम के जो विधायक हैं उनके पास अलग से मुद्दे होंगे जो सदन की शुरुआत के पहले ही विधानसभा पोर्टिको में ही दिखने शुरू हो जाएंगे।
तंत्र मंत्र के बादशाह, भारत के जाने माने सर्वश्रेष्ठ
गुरु खान बंगाली।
मिलेगा हर समस्या का समाधान गारंटी के साथ।
मेरी बेटी की शादी के लिए बहुत से रिश्ते आते थे, पर कोई ना कोई अड़चन पड़ जाती थी। इसी वजह से मेरा पूरा परिवार बहुत परेशान था।
बाबा जी की दुआओं से आज मेरी बेटी एक बड़े घर की बहू बनी।
भटको चाहे जहां, काम होगा सिर्फ यहाँ। ग्रह कलेश, कर्ज मुक्ति, प्रेम विवाह, जादू टोना, पति पत्नी में अनबन, सौतन या दुश्मन से छुटकारा, विदेश यात्रा में रुकावट, फिल्मों में प्रवेश और कोर्ट कचहरी जैसी समस्याओं का समाधान।
गुरु खान बंगाली। घर बैठे पाएं समाधान। अभी कॉल करें eight double four eight two double seven nine zero three.